आज की video में हम जानेंगे R L I V fluid के बारे में। अगर आप मेडिकल फील्ड से जुड़े हैं तो आपको अच्छे से पता होगा RL फ्लूइड को छोटे बड़े सभी डॉक्टर यूज़ करते हैं। RL एक कॉमन ड्रिप है जो करीब करीब सभी डॉक्टर द्वारा पेशेंट को लगाई जाती है। लेकिन होता क्या है, हमें ये नहीं पता होता है इस फ्लूइड को कब लगाया जाता है और किस पेशेंट को इस फ्लूइड को नहीं लगाना चाहिए, ये सबसे इम्पोर्टेंट होता है। तो गाइज़ इसी के बारे में आज की ये video होने वाली है। इस video में मैं आपको बहुत ही अच्छे से बताने वाला हूँ RL फ्लूइड कब लगाया जाता है और किस मरीज़ को लगाया जाता है और किसे नहीं लगाना चाहिए, और इस फ्लूइड से रिलेटेड बहुत सारी बातें आज हम इस video में क्लियर करेंगे। तो video को आप बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव video आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए video शुरू कर लेते हैं। RL fluid Shri Krishna company के द्वारा बनाया जाता है और इस कंपनी के अलावा भी आपको बहुत सारी कंपनी द्वारा मिल जाएगा। और 500 सौ एम एल की ये बोतल होती है जिसका एम आर पी फोर्टी फोर रुपये होता है। 500 सौ एम एल के अलावा ये आपको 1000 एम एल में भी मिल जाएगा। और इसके अंदर आपको चार कंपोजिशन देखने को मिल जाएंगे, like sodium chloride, sodium lactate, potassium chloride और कैल्शियम क्लोराइड। अब हम जान लेते हैं इस फ्लूइड के बेनिफिट्स के बारे में। देखिए गाइस, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, RL एक कॉमन फ्लूइड है जो करीब करीब सभी डॉक्टर द्वारा पेशेंट को लगाया जाता है। और किस कंडीशन में, लाइक किसी पेशेंट को डायरिया हो जाता है यानी दस्त लग जाते हैं, ऐसी कंडीशन में इस फ्लूइड को लगा सकते हैं। डायरिया होने पर डिहाइड्रेशन यानी पानी की कमी हो जाती है, इलेक्ट्रोलाइट्स कम हो जाते हैं, तो पानी की कमी को पूरा करने के लिए, इलेक्ट्रोलाइट्स को बैलेंस करने के लिए इस ड्रिप को लगाया जाता है। इसके अलावा शरीर में वीकनेस आ जाती है या फिर चलते फिरते चक्कर आने लगते हैं, शरीर में बहुत ज़्यादा कमजोरी महसूस होती है, ऐसी कंडीशन में इस फ्लूइड को लगाया जाता है। और इसके अलावा ब्लड लॉस हो जाता है, कोई एक्सीडेंट केस वगैरह हो जाता है, ऐसे में भी इस फ्लूइड को डॉक्टर द्वारा लगाया जाता है क्योंकि ऐसे में भी पानी की कमी हो जाती है। और इसके अलावा कोई जल जाता है या करंट लग जाता है या किसी पेशेंट का बीपी लो हो रहा है, ऐसे में भी इस ड्रिप को यूज़ किया जाता है। लो बीपी मरीज को RL में एमवीआई इंजेक्शन के साथ लगाएंगे तो पेशेंट का तुरंत बीपी नॉर्मल हो जाएगा, पेशेंट जो है वो पूरे तरीके से एकदम से खड़ा हो जाएगा। तो लो बीपी को कंट्रोल करने के लिए भी आप इस ड्रिप को लगा सकते हैं। और इसके अलावा सर्जरी से पहले या सर्जरी के बाद भी आप इस फ्लूइड को लगा सकते हैं और प्रेगनेंसी में भी डॉक्टर द्वारा इस फ्लूइड को लगा सकते हैं। इस तरह से इस फ्लूइड को बहुत सारी कंडीशन में लगाया जाता है। अब हम जान लेते हैं किस पेशेंट को RL फ्लूइड नहीं लगाना चाहिए। गाइस, अभी हमने जाना RL फ्लूइड को किस कंडीशन में लगा सकते हैं और अब हम जानेंगे किस कंडीशन में उस फ्लूइड को नहीं लगाना चाहिए। तो देखिए गाइस, अगर किसी पर्सन को डायबिटीज़ की समस्या है, यानी अगर किसी पर्सन का शुगर जो है बहुत ज़्यादा बढ़ा रहता है, तो ऐसे में आप इस फ्लूइड को नहीं लगा सकते।
इसके अलावा किसी पेशेंट को कफ की समस्या है, खांसी बहुत ज़्यादा होती रहती है, ऐसे में भी आप इसको नहीं लगा सकते। किसी पेशेंट का बीपी बहुत ज़्यादा हाई रहता है, ऐसे में आप इसको नहीं लगा सकते। किसी पेशेंट को हार्ट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, ऐसे में आप इसको नहीं लगा सकते। इसके अलावा हाइपरटेंशन या फिर लीवर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, इस तरह की कोई भी कंडीशन में आप इस फ्लूइड को नहीं लगा सकते। और इसकी डोज की बात की जाए तो अडल्ट आप एक से दो घंटे के अंदर इस बोतल को चढ़ा सकते हैं और न्यू बोर्न बेबी को इस बोतल को नहीं लगाना चाहिए। तो ये थी इसकी कुछ डोज। अब हम जान लेते हैं कॉमन साइड इफ़ेक्ट के बारे में। कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो वैसे तो RL फ्लूइड का कोई भी खास साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता, लेकिन कभी-कभी एक आध पर्सन को एडिमा, एडिमा मतलब वाटर की कंसंट्रेशन ज़्यादा और ब्लड की कम, यानी बॉडी में जो है पानी बहुत ज़्यादा भर जाता है। इस तरह का साइड इफ़ेक्ट एक आध पर्सन को कभी-कभी आ जाता है। वो भी किस कंडीशन में, अगर आपने जल्दी से बॉटल को लगा दिया या फिर आपने कैनुला सही तरीके से नहीं लगाया, इस तरह से आपको साइड इफ़ेक्ट आ सकता है। और किसी पेशेंट का बीपी हाई हो सकता है। इस तरह का कॉमन साइड इफ़ेक्ट एक आध पर्सन को कभी-कभी आ सकता है, जो एक दो दिन में ही ठीक हो जाते हैं। उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी video आपको ज़रूर पसंद आई होगी। इसी तरह की video देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।